आस्मान से बरस्ती आफ़त ने देश के कई राज्यों में इन दिनों कहर बरपा रखा है उत्राखंड, बिहार, असम, उत्तरप्रदेश, राजस्थान, करनाटक समेट कई राज्यों इन दिनों भारी बारिश और पाड़ की चपेट में हैं असम जईत पुर्वोतर के कुछ हिस्सों में भी वदहाली का आलम है, असम के डिब्रुगन के हाल सबसे ज़्यादा खसता है मैं देश की राजदानी दिल्ली और NCR में भी बारिश से जन जीवन अस्त विस्त है दिल्ली में सुबह से ही कई लागों में जगा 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 जाम लगा है, ट्रैफिक पुलिस ने भी ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है उन्होंने लिखा है कि कल तक ट्रैफिक स्लो रहेगा एहतियात पर दे मौसम विभाग ने दिल्ली NCR में अगले 3-4 दिनों तक लगातार भारी बारिश उने का नुमान जाहिर किया है जिसकी वज़ा से दिल्ली चाम के जंजाल में फस्तकती है वहीं बात कर ये गुरुग्राम की तो वहाँ अब चाम खुल गया है वहीं मामले में गुरुगाओं के पुलिस कमिशनर पर गाज किरी है नवदीप विर्क का तवातला करते हुए उन्हें रोहतक भी जा गया है वहीं अब संदीप खिरवार गुरुगाओं के नई पुलिस कमिशनर हूँगे सरकार ने इसे रूटीन ट्रांसफर बताया है दूसरी तरफ यहां सडकों को ठीक करने का काम शुरू कर दिया गया है बाढ़ और बारिश की ये तस्वीरे वाक का इसन कर देने वाली है उत्तराखन यूपी जम्मू कश्मीर और असम में बाढ़ जिस तरह से कहर बर पा रही है उसने नदाने कितने ही लोगों की जिन्दगी छीन ली ऐसे में तो हम भी यही दूआ करेंगे कि अगले बरस सावन ऐसे ना बरसी हूँ देखते रहे ये डीबी लाइफ